शिक्षा जिसके बिना पर आपको परखा जाता है, शिक्षा जिसके बिना पर आप अपनी ज़िंदगी में अपने हिस्से का मुकाम हासिल करते हैं, शिक्षा जो आपके जीवन की रूपरेखा बदल देती है, शिक्षा जिसके बिना पर आपको ज्ञानवान या मूर्ख की पदवी दी जाती है। तो ये तो तय है कि अगर आपके पास शिक्षा है तो समाज में आपको एक अच्छी पदवी मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। आज भले ही 100 विश्वविद्यालयों की गिनती में भारत को किसी सूची में जगह न मिली हो, लेकिन कभी दुनिया में सबसे बेहतरीन विश्वविद्यालय भारत में हुआ करते थे, जहां एशिया से ही नहीं बल्कि यूरोप से भी लोग पढ़ने आते थे। उन्हीं में से एक बेहतरीन विश्वविद्यालय के बारे में हम बात करेंगे जिसका नाम है नालंदा विश्वविद्यालय, जो भारत के बिहार राज्य में स्थित है। इस विश्वविद्यालय में 10,000 बच्चे पढ़ते थे और 2,000 आचार्य हुआ करते थे। इस विश्वविद्यालय की लाइब्रेरी कई मंजिलों की हुआ करती थी, जिसमें 90 लाख पुस्तकें हुआ करती थी। यह विश्वविद्यालय एक ऐसा शिक्षा प्रदान केंद्र था जहां गुरुदक्षिणा नहीं देनी पड़ती थी। यह विश्वविद्यालय यह बताता था कि शिक्षा के मामले में भारतीयों से बड़ा कोई नहीं, लेकिन एक विदेशी आक्रांताओं द्वारा इसे नष्ट कर दिया गया। अफगानिस्तान से आए Muhammad bin Bakhtiyar Khalji ने शिक्षा केंद्र को आग लगाकर पूरी तरीके से नष्ट कर दिया। बताया जा रहा है कि लाइब्रेरी में जिसमें 90 लाख पुस्तकें थी, वहां भी आग लगाकर उस लाइब्रेरी को पूरी तरह से नष्ट कर दिया गया और यह आग 6 महीने तक लगातार जलती रही। आइए देखिए प्राचीन भारत के नालंदा विश्वविद्यालय की ये कहानी।
इसकी खासियत, यह विश्व का प्रथम पूर्णतः आवासीय विश्वविद्यालय था। विकसित स्थिति में इसमें विद्यार्थियों की संख्या करीब दस हजार एवं अध्यापकों की संख्या दो हजार थी। सातवीं सदी में जब चीन से हेनसार आया था, उस समय दस हजार विद्यार्थी और एक हजार पाँच सौ दस आचार्य नालंदा विश्वविद्यालय में थे। इस विश्वविद्यालय में भारत के विभिन्न क्षेत्रों से ही नहीं बल्कि कोरिया, जापान, चीन, तिब्बत, इंडोनेशिया, फारस और तुर्की से भी विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने आते थे। नालंदा के विशिष्ट शिक्षा प्राप्त स्नातक बाहर जाकर बौद्ध धर्म का प्रचार करते थे। इस विश्वविद्यालय को नौवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त थी। प्रवेश के नियम। प्रवेश परीक्षा अत्यंत कठिन होती थी और उसके कारण प्रतिभाशाली विद्यार्थी ही प्रवेश पा सकते थे। उन्हें तीन कठिन परीक्षा स्तरों को पास करना होता था। यह विश्व का प्रथम ऐसा विश्वविद्यालय था जिसमें शुद्ध आचरण और संघ के नियमों का पालन करना अत्यंत आवश्यक था।
ऐसा था प्रशासन एवं कार्यकाल। समस्त विश्वविद्यालय का प्रबंधन कुलपति या प्रमुख आचार्य करते थे, जो भिक्षुओं द्वारा निर्वाचित होते थे। कुलपति दो परामर्शदात्री समितियों के परामर्श से सारा प्रबंधन करते थे। प्रथम समिति शिक्षा तथा पाठ्यक्रम संबंधी कार्य देखती थी और दूसरी समिति सारे विश्वविद्यालय की आर्थिक व्यवस्था तथा प्रशासन की देखभाल करती थी। विश्वविद्यालय को दान में मिले 200 गांवों से प्राप्त उपज और आय की देखरेख यही समिति करती थी। इसी से सहस्त्रों विद्यार्थियों के भोजन, कपड़े तथा आवास का प्रबंध होता था। ज्ञान प्राप्ति। इस विश्वविद्यालय में आचार्य छात्रों को मौखिक व्याख्यान द्वारा शिक्षा देते थे। इसके अतिरिक्त पुस्तकों की व्याख्या भी होती थी और शास्त्रार्थ भी होता था। दिन के हर पहर में अध्ययन तथा शंका समाधान चलता रहता था। ये सब यहाँ पढ़ाया जाता था। यहाँ महायान के प्रचारक नागार्जुन, वसुबंधु, असंग तथा धर्मकीर्ति की रचनाओं का विस्तृत अध्ययन होता था। वेद, वेदांत और सांख्य भी पढ़ाए जाते थे। व्याकरण, दर्शन, सर्जरी, ज्योतिष, योगा शास्त्र तथा चिकित्सा शास्त्र भी पाठ्यक्रम के अंतर्गत थे। नालंदा की खुदाई में मिली अनेक कांसे की मूर्तियों के आधार पर कुछ विद्वानों का कहना है कि कदाचित धातु की मूर्तियां बनाने के विज्ञान का भी अध्ययन होता था। यहाँ खगोल शास्त्र अध्ययन के लिए एक विशेष विभाग था। पुस्तकालय। नालंदा में सहस्त्रों विद्यार्थियों और आचार्यों के अध्ययन के लिए नौ तल का एक विराट पुस्तकालय था, जिसमें 90 लाख से अधिक पुस्तकें थीं। इस पुस्तकालय में सभी विषयों से संबंधित पुस्तकें थीं। छात्रों के रहने का इंतजाम। यहाँ छात्रों के रहने के लिए 300 कक्ष बने थे, जिनमें अकेले या एक से अधिक छात्रों के रहने की व्यवस्था थी। एक या दो भिक्षु छात्र एक कमरे में रहते थे एवं छात्रों को किसी प्रकार की आर्थिक चिंता न थी। उनके लिए शिक्षा, भोजन, वस्त्र और उपचार सभी निःशुल्क थे। राज्य की ओर से विश्वविद्यालय को 200 गांव दान में मिले थे, जिनसे प्राप्त आय और अनाज से उनका खर्च चलता था। चीन के प्रसिद्ध विद्वान ने ली शिक्षा। प्रसिद्ध चीनी विद्वान यात्री हेनसांग और इसिंग ने कई वर्षों तक यहाँ सांस्कृतिक व दर्शन की शिक्षा ग्रहण की। इन्होंने अपने यात्रा वृत्तांत व संस्मरणों में नालंदा के विषय में काफी कुछ लिखा। हेनसांग ने लिखा है कि सहस्त्रों छात्र नालंदा में अध्ययन करते थे और इसी कारण नालंदा प्रख्यात हो गया था। दिन भर अध्ययन में बीत जाता था। विदेशी छात्र भी अपनी शंकाओं का समाधान करते थे।
इतनी महान शिक्षा संस्थान को Muhammad bin Bakhtiyar Khalji ने क्यों जलाया? कहा जाता है कि एक बार बख्तियार खिलजी बुरी तरह बीमार पड़ा। उसने अपने हकीमों से काफी इलाज करवाया, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। तब किसी ने उसे नालंदा यूनिवर्सिटी के आयुर्वेद शाखा के हेड राहुल श्रीभद्र जी से इलाज कराने की सलाह दी, लेकिन खिलजी किसी हिंदुस्तानी वैद्य से इलाज के लिए तैयार नहीं था। उसे अपने हकीमों पर ज़्यादा भरोसा था। उसका मन ये मानने को तैयार नहीं था कि कोई हिंदुस्तानी डॉक्टर उसके हकीमों से भी ज़्यादा काबिल हो सकता है। राहुल श्रीभद्र ने खिलजी का किया अनूठा इलाज। कई हकीमों से इलाज करने के बाद आखिरकार खिलजी ने इलाज के लिए राहुल श्रीभद्र को बुलवाया। खिलजी ने उसके सामने शर्त रखी कि वो किसी हिंदुस्तानी दवा का इस्तेमाल नहीं करेगा और अगर वो ठीक नहीं हुआ तो उन्हें मौत की नींद सुला दी जाएगी। ये सुनकर राहुल श्रीभद्र सोच में पड़ गए। फिर कुछ सोचकर उन्होंने खिलजी की शर्तें मान ली। कुछ दिनों बाद वो खिलजी के पास एक कुरान लेकर पहुंचे और उससे कहा कि इसके इतने पन्ने रोज पढ़िए, ठीक हो जाएंगे। ठीक होने के बाद खिलजी रखने लगा जलन। दरअसल राहुल श्रीभद्र ने कुरान के पन्नों पर एक दवा का लेप लगा दिया था। खिलजी थूक के साथ उन पन्नों को पढ़ता गया और इस तरह धीरे-धीरे ठीक होता गया। लेकिन पूरी तरह ठीक होने के बाद उसने हिंदुस्तानी वैद्य के एहसानों को भुला दिया। उसे इस बात से जलन होने लगी कि उसके हकीम फेल हो गए, जबकि एक हिंदुस्तानी वैद्य उसका इलाज करने में सफल हो गया। तब खिलजी ने सोचा कि क्यों ना ज्ञान की इस पूरी जड़ को ही खत्म कर दिया जाए। जिसके बाद उसने जो किया उसके लिए इतिहास ने उसे कभी माफ नहीं किया। जलन के मारे खिलजी ने नालंदा यूनिवर्सिटी में आग लगाने का आदेश दे दिया। कहा जाता है कि यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में इतनी किताबें थीं कि यह छः महीने तक जलता रहा। इसके बाद भी खिलजी का मन शांत नहीं हुआ। उसने नालंदा के हजारों धार्मिक लीडर्स और बौद्ध भिक्षुओं की भी हत्या करवा दी। बाद में पूरे नालंदा को भी जलाने का आदेश दे दिया। इस तरह उस सनकी ने हिंदुस्तानी वैद्य के एहसान का बदला चुकाया। तो ये है नालंदा की कहानी।
अगर आप प्राचीन भारत की ऐसी ही और भी कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर हिट कीजिए।